और मेरे प्यारे दोस्त, भाई और बहनों, मैं आपको फिर से लेकर आया हूँ एक नया ट्यूटोरियल क्लास के साथ, जिसका नाम है Google ads tutorial in Hindi. और फ्रेंड, यहाँ पर आपको Google AdWord PPC expert training class बिल्कुल टेक्निकली सीखने को मिलेंगे और अभी बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप। और आज का जो मेन टॉपिक है कि how to set your budget strategy and bid strategy and budget for your Google ads, right. तो googleads के अंदर आप कैसे एक बिड अमाउंट सेट कर सकते हो, बिड के अमाउंट आपको मिनिमम या मैक्सिमम कौन से वाला क्लिक करना चाहिए, क्या बिड के लिए आप एक फिक्स प्राइस देना चाहते हो, अगर आप आपका कीवर्ड के ऊपर बिड की रेट जो है वो अगर फिक्स कर देंगे तो इसमें बेनिफिट क्या हो सकते हैं, या अगर आप ऑटोमेटेड बिड सिलेक्ट कर देंगे तो आपको बेनिफिट क्या हो सकते हैं या लॉस क्या हो सकते हैं, राइट। तो फ्रेंड यही लेकर हम डिस्कस करेंगे और इसके साथ साथ हम जानेंगे कि बिड जो है अमाउंट जो है वो कहाँ पर हम मिनिमम और मैक्सिमम क्लिक करके हम दे देंगे या सेट करके दे देंगे। तो सीखने को भी मिलेंगे और आपको थोड़ा सा जानकारी भी हो जाएंगे कि कैसे आप एड कैंपेन के साथ साथ आप बिड को भी लगा सकते हो, राइट फ्रेंड। तो चलिए यहाँ पर शुरुआत करते हैं कैंपेन। ये googleads है और आपका googleads जो है डैशबोर्ड, यहाँ पर आपको कैंपेन मिल जाएंगे और यहाँ पर आपको क्या है एक न्यू कैंपेन क्रिएट करने को मौका मिल जाएंगे। तो फ्रेंड जब भी हम न्यू कैंपेन की एक डैशबोर्ड की क्लिक करेंगे तो आपको सामने में एक डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा, जैसे यहाँ पर तो मैंने क्रिएट विदाउट गोल क्लिक करेंगे और सास कैंपेन चलाना चाहता हूँ, राइट। आप आपको मर्जी से कुछ भी चला लीजिए तो आप चला सकते हो। तो फॉर एग्जाम्पल मैं गूगल एड के ऊपर मैं एड कैंपेन चलाना चाहता हूँ, राइट। तो ये मेरा वेबसाइट है फॉर एग्जाम्पल के द्वारा, राइट। तो मैंने ये सामने में हटा दिया और मैंने एक गूगल डॉट कॉम के ऊपर मैंने एड कैंपेन चला रहा हूँ, राइट। और ये वेबसाइट क्लिक है और मैं कंटिन्यू दबा दिया। तो फ्रेंड मेरा सामने में एक जो एड कैंपेन है वो आ जाएगा और मैं वो एड कैंपेन के ऊपर मैं एड कैंपेन जब चलाऊंगा तो वहां पर आपको ऑडियंस सेट करने के लिए, आपको मिनिमम मैक्सिमम बिड सेट करने के लिए, आपको कैंपेन की जो डेट है, जो स्टार्ट डेट है या ऑफ डेट है, ये सारा चीज आपको करने के लिए मौका मिल जाएंगे, राइट फ्रेंड। सो फ्रेंड यहाँ पर हमने एक कैंपेन क्रिएट कर चुका हूँ और ये कैंपेन के द्वारा आप कैंपेन की नाम जो है कुछ भी डाल सकते हैं, ओके। और मैं यहाँ पर सिर्फ ओनली फॉर ओनली गूगल के अंदर मैंने एड कैंपेन चलाना चाहता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर कुछ भी लिखता हूँ तो यहाँ पर मेरा एड कैंपेन शो हो जाए, राइट। तो इसीलिए मैंने ये सिलेक्ट करना चाहता हूँ और ओनली फॉर लोकेशन जो भी है वो रहने दीजिए, बस बिड एंड बजट आ गया। तो बजट आपको क्या करना होगा, बजट आप डेली वजह से जितना भी रख सकते हो कर सकते हैं। अगर आप चाहते हो कि अनलिमिटेड बजट बने तो आप यहाँ पर कर सकते हो। अगर आपको मिनिमम मैक्सिमम डेली बजट आप चाहते हो कि थ्री थाउजेंड करके हो जाए या थर्टी थाउजेंड करके हो जाए तो आप एक मिनिमम और मैक्सिमम बजट के ऊपर आप लगा सकते हो, राइट। तो मैं सजेशन करूंगा अगर आपका लिमिटेड बजट है तो आप डेली वाइज आप एक हजार, दस हजार, पंद्रह हजार जो आपको बिजनेस के रिलेवेंट अमाउंट होना चाहिए वो सिलेक्ट कर लीजिए। तो फॉर एग्जांपल मेरा बिजनेस के लिए मैं यहाँ पर फिफ्टी थाउजेंड पर डे खर्च करना चाहता हूँ। ज्यादा ही हो गया ना, चलो इसमें तो पैसा नहीं करेगा, मैं डेमो से करने के लिए आपको दिखा रहा हूँ। चलो दोस्तों यहाँ पर शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखिए बीट जो है ना, ये बीट आप से सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल कन्वर्शन आप चाहे तो क्लिक के ऊपर लगा सकते हो, तो ये सारे चीज। तो रिकमेंडेशन ये है कि आप मिनिमम और मैक्सिमम जो बीड लिमिटेड है ये आप लगा सकते हो। अगर आपको जरूरत है कि मुझे बीड के अमाउंट की कोई जरूरत नहीं है, मैं ऑटोमेटिक देना चाहता हूँ, तो फ्रेंड इसमें बेनिफिट क्या होता है, अगर मान के चले एक कीवर्ड की बहुत जल्दी से सुबह सात बजे से दस बजे तक बहुत ऐड चलता है और उसी टाइम के बीड के जो पॉलिसी है वो एक कीवर्ड के लिए हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज या टू हंड्रेड रुपीज करके पर क्लिक ले लेता है या एक हजार करके एक एक क्लिक के प्राइजेस ले लेता है, राइट। तो आपको मेन जो बजट है अगर मान के चले एक एक क्लिक के लिए आप फाइव हंड्रेड देने के लिए भी तैयार हो तो ये लिमिटेड है। अगर आपका क्लिक के वजह से अगर 500 की एड कैंपेन चलता है तब जाके आपको एड शो होने हो जाएगा, और अगर उससे भी कम है तो आपको एड शो हो, हो जाएगा। पर अगर आपका बिड के बजट के हिसाब से अगर पर क्लिक 500 के ऊपर कोई दूसरा एजेंसी या जो कंपटीटर है वो लगा रहे तो आपको एड शो नहीं होता है। इसीलिए अगर सबसे बेस्ट और बेस्ट प्रैक्टिस रहेगा अगर आप बिड अमाउंट कुछ भी सिलेक्ट नहीं करेंगे तो, तो इसमें क्या होता है, ऑटोमेटिक गूगल डिसाइड करते हैं। मान के चले मार्केट के अंदर, मार्केट के अंदर एक कीवर्ड की प्राइजेस चल रहे ट्वेंटी रुपीज, राइट। तो गूगल अगर आपको कीवर्ड की वैल्यू के हिसाब से आपको ट्वेंटी रुपीज ही लेंगे, ज्यादा नहीं लेगा। अगर ये बिड अमाउंट अगर फोर्टी रुपीज हो जाए तो आपको पास फोर्टी रुपीज ही लेंगे। अगर यहाँ पर आप सिर्फ के सिर्फ जो मैक्सिमम क्लिक के ऊपर अगर आप पंद्रह रुपए करके लगाएंगे या सौ रुपए करके पर क्लिक लगाएंगे तो इसमें क्या होता है, इसमें सौ रुपए से भी अगर ज्यादा हो जाएगा तो आपको एड शो नहीं होगा, अगर सौ रुपए से कम होगा तब जाके आपको ये एड शो हो जाएगा। तो आई थिंक फ्रेंड आपको यहाँ तक पूरा कंप्लीट हो चुका है और आप बिड जो कैंपेन है वो आप यहाँ पर जीरो करके भी रख सकते हैं। इसमें कन्वर्शन है या वैल्यू है कुछ भी, कॉस्ट फॉर टारगेट कॉस्ट ये भी आप से माने कॉल पर क्लिक के हिसाब से क्लिक पर कॉस्ट अमाउंट ये सारे चीज आप कर सकते हो, तो ये हिसाब से भी आप कर सकते हो। तो आई होप फ्रेंड आपको पूरा कंसेप्ट क्लियर हो चुका है। अब मैं सजेशन करूंगा पहले बार जब आप एड कैंपेन चला रहे हो तो प्लीज आपको बिड अमाउंट सिलेक्ट करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि गूगल ऑनेस्टली आपको पास पैसे ले लेता है। फ्रेंड मैं एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन आपको बता दूं, मैं एक प्रोफेशनल ppc एक्सपर्ट हूँ, गूगल एक्सपर्ट हूँ। अगर आपको बिजनेस के लिए भी googladwords की जरूरत है या सर्विस की जरूरत है या सपोर्ट की जरूरत है तो प्लीज आप ये जो मेरा नंबर है ये नंबर से कॉल करके या व्हाट्सएप करके मेरे साथ बातचीत कर सकते हैं। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक हैप्पी रहिए, खुशी रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।